मदर की डेथ हो जाने के पाथ मदर बच्चों को अपने पैरेंट्स की हाँ पर लिकर जाती है कुछ रिजन्स की वज़े से बच्चों को घर में छुपकर रहना पड़ता है यहाँ से एक बहुत ही अजीब तरीके से स्टोरी अनफोल्ड होती है हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको फ्लावर सिन्दैटी यह 2014 की एक हॉलिवर मुवी एक्स्प्लेन करने वाला हूँ अगर आपको वीड़ो चलगता है तो प्लीजी से लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा अब बिनग सिदेरी के एक्स्प्लेशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हमारी कैरेक्टर कैथरी नहीं हमसे बात कर रही थी वो कहते है कि लाइफ में कब क्या टर्न आ जाए इसके वारे में आप बता नहीं सकते हैं पहले तो हमारी लाइब बहुत ही परफेक्ट थी पर उसके बाद बहुत ही डेंजरस से टर्न आए अब यह सब क्या था यह हमें फ्लैश बैक में पता चलेगा हम कैथरिन की फैमिली देखते हैं जिसमें उसके छोटे से ट्विन प्रेदर और सिस्टर्स थे और एक बड़ा प्रेदर था जिसका नाम था क्रिस्टोफर मदर का नाम था कोरिन और फादर का भी नाम क्रिस्टोफरी था फादर हमेशा अपने काम से जारा दूर रहते थे आज जो घर पर आये तो उन्हें देखका सब लोग बहुत एक्साइटर थे फादर ने भी सब के लिए गिफ लाया था मदर के लिए उन्होंने एक बहुत एक्सपेंसियो निकलेस लाया है इसके बाद वो बच्चों के साथ गार्डन में खेल रहे थे कैथरीन अपने फादर से बात करती है कहती कि आप इतना जादा दूर मत चाया करी है वो उन्हें मिस्स करती है घर में सब लोग बीजी होते हैं और उस पर कोई भी धान ने दे पाता वो और कुछ बता बाती इससे पहले कोरिन अच्छी दरीए से तैयर होकर बाहर आगी वो एक्साइटेट थी क्योंकि फादर को प्रमोशन मिल गया है अब वो और भी जादा बीजी हो जाएंगे इस बात से गैथरीन को बहुत बुरा लगा वो अपसेट होकर अपने रूम में चली गए फादर उसे मनाने के लिए उसके पास आया एक बहुत ही एक्सपेंस वे नेकलेस उसे गिफ्ट करता है फादर ने गाक में जो भी कर रहा हो इस सब कुछ हमारे फैमिली के लिए है लेक्सिन में हम देखते है कि इनकी घर पर बड़े पार्टी थी फादर ज़रा लेट हो गया दोर पर नौक आई पर ये पुलिस की थी फादर का एक्सेडन हो चुगा था और उनकी डेथ हो जाती है सब लोग को बहुत शॉक लगा ट्विन्स को तो अपने फादर की बहुत जादर याद आती थी कोरिन बहुत जादर डिस्टब होने लगके उसके पास पैसे भी नहीं थे कैथरीन ने पूछा क्या हम ठीक रहेंगे कोरिन गया दिये मेरे पास कोई भी स्कील नहीं है मैं सुन्दर थी इसी वज़े से मेरे तुमारे फादर के साथ शादी हुई थी और वो कुछ ना गुश करने का तो ट्राइ कर ही रही है पैसे ना दे पाने की वज़े से कैथरीन का पहले क्लास भी छूट जाता है कोरिन ने बहुत सारे लेटर्स लिख कर इन्हें पोस्ट कर दिया थोड़े दिनों बात कोरिन को लेटर्स का रिपला आता है उसने फिर अपने सब बच्चों को कहा कि अब हम जाकर मेरे पैरंट्स के हाँ रहने वाले हैं बच्चे शौक टोक गए क्योंकि उन्हें कोरिन के पैरंट्स के बारे में पता ही नहीं था कोरिन ने कहा मैंने मेरे पैरंट्स के मरजे के खिलाब शादी की थी तो इसी वज़े से वो हम पर बहुत गुसा थे अब वो फिर से उनके पास जाकर माफी माग लेगी सब को मना लेगी बच्चे ज़रा कन्फियूस थे क्योंकि यहां की पूरी लाइफ छोड़कर उन्हें वहाँ पर जाना पड़ेगा और कोरिन ने प्रामिस किया कि मेरे पैरंस बहुत ज़ादा रीच है यहां पर इनकी जो भी सब चीज़े थी इससे ज़ादा वो उन्हें पाई कर कर देगी क्योंकि वैसे भी यह लोन पे नहीं कर पाया तो इस वज़े से बैंक सारी चीज़े इनकी ले लेगी इसके बाद एक कोरिन की सीटे में पहुँचे वहाँ पर उन्हें लेने के लिए कोई भी आया नहीं था वैसे रात में बहुत टाइम तब वॉक करते करते वो कोरिन के घर पर आ गए कोरिन की मदर दर्वाजा खोल दिया इसका नाम था ओलिविया ओलिविया ने कहा कि देखो बिल्ली अपने साथ क्या लेकर आई वो कोरिन को हमेशा बिल्ली बुलाया करती थी बच्वन से ओलिविया ने कोरिन को हेटी किया कि कोरिन अपने फादर से क्लोस थी ऑलिवय ने बच्चों को एक उपर का कमरा दिया जहाँ अबर कोरिन की फादर उन्हें देखना पाए बच्चे घर में हैं ये एक सिक्रेट था कोरिन अपने फादर को कुछ भी पताना नहीं चाहती थी अगर फादर ने पहले उसे माफ कर इसके बाद उन्हें पता सकती है कोरिन ने समझा दिया कि मैरे फादर बहुत ही ओल्ड है वो कभी मर सकते हैं एक बार उन्हें अगर मुझे फिर से एकसेप्ट कर लिया फिर हम मिलिनियर बन जाएगे हमें इस तरीके से रहने की जरूरत नहीं पड़ेगी कोरिन ने कहा कि मै दिन बर यहां पर नहीं रह सकती वो बीच बीच में उन्हें मिलने के लिए आती रहेगी अगली सुबह ऑलीविया बच्चों के लिए खाना लेकर आए उसने कहा कि दिन बर तुम्हें खाना है मैं फिर से तुमसे मिलने के लिए नहीं आऊंगी या इस रूम में थोड़ा कभी आवाज नहीं होना चाहिए अगर ट्विंज को खेलना है तो उपर एटिक है वहाँ पर खेल सकते हैं बातरूम यूज करते वक्त कभी लड़का और लड़की एक साथ नहीं जाएंगे अलिविया ने का कि अगर तुम्हारे ग्रैंड फादर को पता चला तुम लोग यहा क्रिस्टोफर ने उनके लिए जुला बना दिया रात में कोरेंड सबसे मिलने के लाएं क्वींस उसे कहते हैं हम यहा पर नहीं रहना वहादी बॉर हो रहे थे उन्हें घर पर जाना था कोरेंड ने समझा दिया कि तुम्हें कैथरिंग और क्रिस्टोफर कर सब कुछ सुनन मैं यहां से चली जाओंगे उलिविया ने कहा कि तुम्हें जो अच्छा लगे तुम कर सकती हो यह मेरा घर है और मेरी सब चीजी हाँ पर चलेगी उसने को अपना शर्ड निकालने के लिए कहा इतने सालों बात कोरिन वापस आये तो इस वज़े से उलिविया ने कोरिन को बह जाते हैं ऑलिविया ने कहा कि तुम सब बच्चे एक डेविल की संतान हो यह बात बहुत ही अजीब थी यही जीज कैथरिन वंडर गर दिया किसका क्या मतलब हुआ कोरिन ने उसे समझाया कि जब मैं चोटी थी तो मेरी मदर मुझे बहुत मारा करती थी तो इस वज़े से अपने फादर के बहुत ही क्लोज थी हमेशा मेरी मदर मेरे फादर को मेरे खिलाब बहुत ही अलग अलग चीज़े पताया कर दे थी स्लोली स्लोली मेरे फादर भी काम में बीजी हो गए थे तो इस वज़े से मैं घर में अकिली पड़ गए तब ही मेरे फादर का हाप इन पर बहुत ज़्यादा कुछ साओ गई थी फादर ने भी कोरिन को उनके विल से निकाल लिया था ओलिविया ने कोरिन को कहा था कि अगर तुम्हारे बच्चे हुए तो अबनॉर्मल होंगे पर इसा कुछ भी नहीं हुआ इसके बाद नेक से नम देते हैं ट्विंस के उसने कहा कैथरिन को बात बहुत ही कंफ्यूजिंग लगी और समझती थी जिस तरीके से कोरिन का अपने अंकल के साथ अफेर हुआ उसी तरीके से इन ब्रदर सिस्टर में भी कोई रिलेशन्शिप हो सकती है अब इसके बाद थोड़े दिन बीट गए थे और कोरिन बच्च के लिए आई ही नहीं तुम्हें जल्दी अपने फादर को मनाना चाहिए हमें भी बाहर जाना है हम इतने भी बुरे नहीं कि वो आपने खुद के ग्रैंट चिल्डरन को एकसेप्ट ना करे कोरिन अब उन्हें सच बदाती है कहती कि मैरे फादर ने मुझे माफ किया पर एक इसे उनके पास आई और कहा कि कोरी मिल नहीं रहा वो हाड़न सी खेल तो एक बॉक्स में बन हो गया था इसे जल्दी से जाकर एक खुलते तो अनकॉंशस हो चुका है कैथरीन ने उसे हट वाटर में बहुत हीट किया उसके बहुत अच्छे से खैल रखती है इन्हें इसे देख लेती है और वैसे ही फेक कर चली गई कोरीन जब इन्हें मिलने के लिए तब बहुत सारे गिफ लेकर आए बच्छे बाहर की दुनिया मिस्स करते थे तो उनके लिए टीवी भी लेकर आती है उसने कैथरीन के लिए बहुत ही ब्यूटिफुल सा ड्रेस लाया हु पार्टी में लेकर गए पर उपर के लिकर कैबिनेट में बन करकर रखती है जहांसे उस सिर्फ पार्टी देख सके एक बौटर लेने के लिए उपर आई थी पर वो निकालती नहीं वो बच्छों को पकड़ी लेती है पार्टी में फर्स टाइम कोरीन के फादर को देखते ह कोरिन के फिर से फैमिली में आने से उन्हें बहुत अच्छा लगा था उसे एक बहुत यह एक्सपेंस उन्हें एक लिस गिफ करते हैं पार्टी के बाद जब बच्चे हाँ से जा रहे थे तो कोरिन को एक आदमी के साथ हो देखते हैं उसे कह रहा था कि हमारी लाइफ एक पास घुमता रहता है जब कोरिन को बात पता चली तो बहुत ज़्यादा घुसा हो जाती है क्रिस्टोफर के आने के बाद उसने उसे जो से स्लैप किया अगली सुभा उन्हें सौरी बोलने के लिए आए क्रिस्टोफर ने पूछा कि आदमी तुम्हारे साथ कौन था कोरिन गयती को मेरे फादर का लॉयर है हमें उसकी जरूरत है हमें मेरी मनजिल के बहुत करीब हूँ उसे बहुत बुरा लगा कि उसने कल यह सब किया था वो गयती कि हम इस तरीके से नहीं रह सकते अगर हमारे पास पैसे नहीं तो क्या हुआ हम कहीं भी एड़्यस कर लेंगे उपर क्रिस्टोवर लड़कियों के मैजिंस देख रहा था कैथरीन जब यह उससे पूछती है तो छुपा लेता है इसके बारे में कैथरीन ने कोरीन से पूछा कोरीन ने कहा कि अब तुम लोग बड़े हो रहे हो तो अलग-अलग चेंजिस तो आने वाले है वो कैथरीन क अगर कोरीन को पनीश करना चाहती थी उसके हेर्स कट करकर पर क्रिस्टोवर उसे मना करता है राग में ऑलिविया ने कैथरीन के सर पर टार लगा दिया सुबा उने पर इसे निकालने के लिए वो बहुत ट्राइ करते है पर निकाल नहीं पाते है कैथरीन क्रिस्टोवर से देख कि तुम्हारी कोई भी गल्ती नहीं थी तुम सिर्फ मुझे देख रहे थे क्रिस्टोफर ने कहा कि तुम मेरे बहुत पास हो मैं हमेशा लड़कियों के बारे में सोचता रहता हूँ वसे लगता है कि कैथरीन बहुत ही ब्यूटिफुल है पर वो इस तरीके से सोचना नीचाहता कैथरीन के हैर से टार निकालने का कोई भी वे नहीं था तो उसने उसके सारे हैर स्कट कर दिया एक दिन कैथरीन जब डान्स पैक्टिस कर रही थी तो क्रिस्टोफर और वो मस्ती करने लग गया ये गलत है ये रेलाइस करकर एक दूसरे से दूर हो जाते है आज कल ट्विन्स बाहर जाने का नाम भी नहीं लेते थे उन्होंने उन्हें खिलके में आकर बाहर जाने के लिए कहा पर फिर भी उमानते नहीं एक दो साल ये सब यही पर रहे है कैथरिन और क्रिस्टोफर को भी बाहर जाना था तो रात में क्रसी की मदद से नीचे उतर जाते है एक ब्यूटिफुल से लेक के पास आए ये वंडर करते हैं क्या कोरिन उनके लिए कुछ करेगी वो उस पर अब ट्रस नहीं करते है कोरिन बच्चों से मिलने के लिए आई पर डारे लिए 4-5 मंद के बाद वो बच्चों से कहती है कि मेरी शादी हो गई है वो हनिमून पर थी इसी वज़े से उनसे मिलने के लिए नहीं आ पाई क्रिस्टोफर कहता है कि ऐसा अब नहीं चलेगा दो साल हो गए हम यही पर बड़े हो रहे है वो इस तरीके से अब यहा पर नहीं रह सकते है कैतरिन ने कोरिन से पूछा क Nep preaching कुछ भी नहीं बोली और यहा से रों चली गए ओलिविया के हाथों कोरिन उनके लिए सुईट्स भेज देती है दोनर्स देखकर सब लोग बहुत खुश हो गए थे क्याथरीन ने क्रिस्टोफर से कहा अब हम यहाँ से निकल जाना चाहिए हमें बाद में कितने भी पैसे मिले पर हम इस तरीके से नहीं जी सकते हैं क्रिस्टोफर ने कहा कि हमें निकलने के लिए थोड़े पैसो की जरुवत पड़ेगी वो इंडो के पास खड़ा था तो आलिया उस पर बहुत चिला दिया वो से कवे भी उसके नाम से नहीं पुकार थी तो क्रिस्टोफर कहता है मेरा मेरे फादर की तरह क्रिस्टोफर नाम है इस बात पर आलिया और भीजादा गुष्साओ कि उससे कोड़े से बहुत मारती है कैथर्यन ने क्रिस्टोफर की जग्म देखी और ये दोनों किस कर लेते हैं रोते- रोते ओलिवया के पैर में किर गया कहता है कि मुझे बहुत बड़ी पूल हुई है प्लीज मुझे माफ कर दो ऑलिविया गौड़ पर बहुत बिलिव करती थी उसने कहा तुम्हें गौड़ ही माफ कर सकता है कौलिविया के जाने के बाद कैधरीन बहुत ही कनफियूस्ट होगी क्रिस्टोफर से बुछती कि तुम्हें इस सब कर क्या रहे थे क्रिस्टोवर हसने लग गया, उसमें ऑलिवया की कीश की कॉपी बनाई थी, अब वह जब चाहे यहाँ से निकल सकते हैं, अब हर रोज राद में जाकर, घर से थोड़े थोड़े पैसे निकालने लग गये, ऐसे थोड़े थोड़े पैसे चुराते हुए, इन्हें बहुत टा इसको देख रहा था यह अभी अभी बनवाई गई थी और इस पर इलेक्ट्रिक का शौक पर लगवा रहे थे इस इलेक्टिसिटी को बन करने का स्वीच उसने ठून लिया घर में आकर हो देखता है तो कोरिन और इसका बात कर रहा था उसका कहता है कि मुझे सपना आया जिसम क्रिस्टोवर समझ गया कि कैथरीन थी उस पर बहुत ज़्यादा गुसा आजाता है गुसे में एक दूसरे के साथ ही इंटिमेट हो गए क्रिस्टोवर से कहती है क्या अगर तुम सहो तो हम यह सब चीज़ें बन कर सकते हैं क्रिस्टोवर ने कहा कि मैं तुमसे बहुत प्य कर गए अगली दिन उलिवा इनके पास आई कहती कि तुम्हारा ट्विन ब्रदर बहुत ज़्यादा एल था हमने उसे बचाने की बहुत कुछिश की पर कुछ भी कर नहीं पाए उसकी डेथ हो गए इन सब को बहुत बुरा लगता है अब एक पल भी यह यहां रह नहीं सकते नहीं करते हैं कि रात में घर में जोबी जोहलरी होगी जितने भी पैसे होंगे सब लेकर यहां से भाग जाएंगे इसिपादर पार्दर केमर जाने के बाद उसने अपने हस्बन को भी बच्चों के बार में नहीं बताया था, बच्चों को हमेशा एटिक में ही रखेगी। वे खूलनने ही क्रिस्टोफर जब उपर आय, तो उसकी चोटी सिस्टर की हालत जरह खराब थी। इन सब का आवाज सुनकर औलिवया उपर आ गे, उने मार रही थी पर कृिस्टोफर ने उसकी छड़ी ले ली, वो औलिवया को पकड़ लेता है और सब लोगों को एटिक में जाने के लिए कहा, उन्हें पता था कि ओलिवया को एटिक में जाने से डर लगता है, वो भी उसे गसिटे गसिटे वही पर लिकर गया, वो डोर बन कर देता है, और ये सब खिड़की से बाहर निकर गया, अलिविया भाहा से नहीं जा पाए, उसके हालत बहुत जादा खराब होगी, इन सब को भागता देग एक सरवन ने उन्हें देख लिया, क्रिस्टोफर उसे गहता है कि हम उस प्लेस पर कभी भी नहीं जाएंगे, पर हमारी मुलाकात फिर से हमारी मदर से हो सकती है, मुझ में और क्रिस्टोफर की बीच में जो भी है, इस वाज़े से कोरिन को हमेशा शेम में जीना पड़ेगा, यही उसके लिए सज़ा होगी, क्रिस्टोफर के साथ हो ना, य बेल नोडवेशन आइकोन नोने मद भूलेएगा, विर से में लेंगे और एक नम्मूगे साथ, तक लिए थांक्यू